हे फ्रेंस है रट फ़र तरी का और इस वीडियो म हम बबातरों चाहता हम आर्ट फ़र तरी के जो आने वाले हीरोस है उसमें सबसे पहला एरो है इसका नाम है Servers, तो यह hero सबसे पहले रिविल हुआ था, तो यहां पर हमारा पास तीन images से इसकी, और जो आप देख रहे हैं, यह सबसे पहले image है, इसमें कुछ ज़ादा नहीं दिख रहा है, सब्सक्राइब हम देख सखते हैं, जैट पैक है इसके पास, और यहां पर हाथ में एक वेपन है लेकिन जादा डीटेल से रिविल नहीं हो थी इस फोटो में यहां पर दो चीसे दिखे हैं आप एक कंट्यूर्ट से एडवांस और जैटपक जम्प वो एक श्टोर्डी थी वहां पर उन्होंने दी तुई हुई उसमें आगे क्या करना चाहिए उस होता है यहां पर उसके पास हHSnahme पे एक हाई्टेक पोड़ीटए है जिसके वज़ता चेह पास जादा है यह वेपन से वालो कि तो यह का इमेज जो यहां पर मुस्ती सेपकुछ रिविझो कर रहा है क्या वेपन के पास यहां पर जैटप से यहां पे इसके पास वापन है और जब यह जैड़ पेक जंसे लैंड करता है तब आसपास की एनिमी उनिस को यहां पे डैमेज करता है तो यह भी दिख रहा है में इस फोटो में यहां पे इसके पास है मल्टी गन और यह पैटल सुज की वज़ेश यह काफी बढ़ा दिख रहा है पाकी कैसल के मुखाबले तो यह आकरी इमिज और इसमें सब कुछ यहां पर लिष्ट की गई है और एक यहां पर फोटो भी दिखाया गया है जिसमें दूसरे एनी मिनिट से लड़ते हुँ दिख रहा है तो अपने एला यूनिट्स के साथ तो अभी बात करें यहां पर लाई उनिट्स के साइस कंपरिशन की तो यह असर्ट के लगबग दो गुना पड़ा है क्योंकि इसके पास बढ़ा वाले बैटल सुट है इस दिए इतना पड़ा दिख रहा है अब ही बात करते हैं यहां पर अबिलिटिस की तो यहां पर जम्प जो एक्टिव अबिलिटी है इसका मतलब ही इसे हम कंट्रोल कर सकता है एक्टिव अपिलिटी को तो यहां से हमें कहां पर जम्प लेना है वह स्पेसिवाइड पॉइंट हम से लेक कर सकते हैं उसके बाद यह टार्गिट्स पर यहां पर रोकेट से अटेक कर सकता है और जब ground को hit करता है तब आसपास क्यों इसको damage करता है तो यह active ability हम यहाँ पर पूरा इसे control कर सकते हैं emergency energy shell यह passive ability है तो हम यहाँ पर इसे control नहीं कर सकते जब इसके इसके attack जादा होगा और इसे damage जादा होगा तब यह एक energy shell जैसा बना लेगा अपने आसपास अपना defense बढ़ाने के लिए I guess तो हैसे ability एक confrontation के और unit के पास भी है जो आसपास बना लेता है अपना defensive shell protective shell इसके अलावा यहाँ पे special feature के बात कर तो multi करने के इसके पास तो यहाँ पर जब यह attack करता है इन्फिरिंट्रीक यूनिट पे तो यह machine करता है उसके और यह जब अटक करता है वेहिकल्स पे तो rocket launcher करता है तो यह थी यहाँ पर इसके सारे weapons के लिश्ट और abilities और इसके अलावा यहाँ पर और कुछ रिविल नहीं किया गया है वीडियोज भी नहीं है इसके इस unit के लिए और यह unit कौन से building में spawn होगा यह भी हमें पता नहीं है कोई नहीं building होने का chances तो लग बग नहीं है क्योंकि कोई भी नहीं building आने वाला है ऐसा कुछ announcement भी नहीं हुआ है और कुछ रिविल भी नहीं हुआ है तो जो existing building है उसे में कहीं पर setup किया होगा सारे नई units के लिए कुछ ना कुछ और इसका आर्मर भी बहुत साथ आ है क्योंकि जिस तरह से स्टोरी में लिखा गया था कि आर्मर साथ आ है तो पाकिसार एसल से तो साथ है यह होगा इसका आर्मर लेकिन देखना है कि कौन से लेवल पर हम इसे unlock कर पाएंगे spawn करने के लिए कि एड़ का कौन सा लेवल चाहिए होगा वह सब भी देखना होगा तो यह था वीडियो सर्प्रस के बारे में अगर आपके वीडियो पूसले तो जब से लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए